मिलोड पिछले दिनों में बत्वां गाउं में जितने भी कत्लर हुए हैं उन सभी में एक नाम मुखर कर सामने आया है लल्ला और यह सारे के सारे किसी ना किसी तरीके से अजया जी के स्कूल से जुड़े हुए थे कोशिश अच्छी थी मिलोड पुलीस को लगता है कि अजया जी ही लल्ला बनकर यह सारे के सारे कतले किये जा रहे हैं पुलीस को अपनी तहकीकात के दौरान यह बात पता चली कि अजया जी बचपन से ही बड़े उग्र सभाव के रहे हैं बड़ा ही वाइलन टाइप का नेचर रहा है इनका, अपने गुस्से को काबू नहीं कर पाते हैं, इनके स्कूल में इनकी मारा पिटी के कई गिस्से हैं, ये देखिए, ये हैं इनके स्कूल टीचर्स के टेस्टिवनी, और साथ ही इनके साइकार्टिस्ट का स्टेट्मेंट पिछले कई गिनों से अजया जी अपने गुस्से को काबू में रखने के लिए अपना इलाज करवा रहे थे, लेना देना है वकील सहाब, बिल्कुल है, मिलोड, सबक के रास्ते से जाने पर, अजया जी के घर और घटना स्थल के बीच की दूरी लगबग 3 किलो मिटर आती है, लेकिन अजया जी के घर और घटना स्थल के बीच में जो नदी बहती है, उसके रास्ते से जाने पर यही दूरी एक किलो मिटर के लिए भगाती है, राजया जी आपके और हमारे जैसे लोगों के लिए ये बात नामुम्किन हो सकती है, लेकिन अजया जैसे तेज तरार तहरा के लिए नहीं, बिलकुल नहीं, ये देखें मिलोड, ये है अजया के स्कूल के स्विंग कोच का स्टेटमेंट, उन्होंने बताया कि एक बार स्कूल के स्विंग कॉम्पेटिशन के दौरान अजया अपना गुसा इतना बढ़ा चुके थे कि उसमें वो आपाखो बै और उन्होंने एक बच्चे का सिर्फ हो दिया, मिलोड, वो बच्चा जान से जा सकता था, मरते मरते बचा वो, इतना ही नहीं, उनके स्विंग कोच ने ये भी बताया कि अजया इतने जबरदस्त स्विंग हैं कि अगर वो हाथसा नहीं हो आउता, तो शायद आज अजया ओ अलम्बिक लेवल के सिमर के लिए, पच्चिस मिनिट में नदी के इस पार से उस पार जाना, उस पार से इस पार आना कौन सी बड़ी बात है, क्यों वह की इंसाम, ठीक कहा ना मैंने मिलोड, पलीस को अपनी तहकीकाद में एक और एहम बात पता चली है, अजया जी का असली नाम अजया कुमार नहीं, बलकि अजया प्रताप सिंग है, जी हाँ, जाने माने बेलिस्टर, श्री रगुवेंटर प्रताप सिंग के सुपोतर है अजया जी, करोणों की संपत्ती के मारिक है, लेकि फिर भी बत्वा जैसे एक छोटे से गाव में एक गुम्नान जिन्दगी जी रहे हैं, क्यों, आखिर क्यों, एक दम सही कहाँ वकील जहाब आपने, बिलकुल सोला आने सही, लेकिन अगर कतल की जगह पर अजया जी की डायरेक्ट या इंडायरेक्ट किसी भी तहरे की माजूदगी के सबूत हो, तो पुलिस उन्हें गिरफतार तो कर ही सकती है, क्यों, ठीक करना मैंने, मिलोट, पुलिस को पूरा शक है, कि इन सभी मर्डर्स के पीछे किसी ना किसी तरीके से अजया जी का ही हाथ है, और इसलिए सेक्शन 151 कावन के तहरे मुकत्मा दर्ज करते हुए, पुलिस अजया जी की पुलिस कस्टडी की रिक्वेस्ट करती है, बस मिलोट, उसी को एकठा करने के लिए ही, पुलिस मुल्जिम अजया जी की साथ दिनों की पुलिस कस्टडी की मांग करती है, that's all मिलोट,